मित्रों, इस वीडियो में आपको हम एक स्त्री पुरुष की लग्न कुंडली का सारांश दिखा रहे हैं और योग और संतान प्राप्ति का विचार, इन दोनों के विषय में आपको कुछ बताएंगे। एक उदाहरण कुंडली है, आपको ये दिखा रहे हैं और यहाँ नाम हमने हटा दिया है क्योंकि किसी का नाम अगर ये हो तो वो सोचे कि हमारी है, इसीलिए हमने ये नाम हटा दिया है। और जैसे कुछ लोग जानकारियाँ लेते हैं तो जो तरीका होता है, जैसे हम आपके डेट ऑफ बर्थ या फिर कुंडली की जो भी जानकारी होती है उसका लग्न सारांश देखकर और उसकी एक वॉइस मैसेज की जानकारी हम व्हाट्सएप पर लोगों को देते हैं। यानी दस बारह मिनट की एक वॉइस मैसेज की जानकारी होती है, उसमें जो कुछ होता है उपाय और जानकारी सभी कुछ बताते हैं। तो जैसे कुछ लोगों को अगर समझ में नहीं आती है तो आप इस चार्ट के माध्यम से जानकारी ले सकते हैं। यहाँ पति पत्नी की डिटेल्स और उनका लग्न चार्ट हम आपको बनाकर दे देते हैं, तो इसकी फ़ोटो आपको व्हाट्सएप पर देते हैं। साथ में जो भी वॉइस मैसेज की जानकारियाँ जो होती हैं वो भी साथ में आपको बताते हैं। तो एक उदाहरण हमने यहाँ दिखाया है। और देखिए, एक बात ये भी बताना चाहेंगे कि, कि किसी भी जानकारी का मकसद ये नहीं होता है कि किसी भी संतान के प्रति कोई भेदभाव रखना। ये सिर्फ एक जागरूकता के लिए होता है कि आप एक सही समय का चयन कर सकें और जो भी ग्रह दशा आपके खराब हैं लग्न में, उनको आप किसी भी उपाय के माध्यम से सही करें, जिससे आगे आने वाली रुकावट बाधाएं आपको ना हो। और माँ हो या पिता हो किसी भी संतान का, तो उनके लिए सबसे बड़ा संघर्ष होता है जीवन में। क्योंकि देखिए, संघर्ष का अर्थ ये है कि आप अगर गलत तरीके का प्रयोग या गलत समय का प्रयोग करते हैं या फिर कोई ग्रह दोष बाधाएं हैं, वो चीज़ें अगर होने के बाद अगर आप प्रयास किए उसमें सफलता नहीं मिली आपको, आपका नुकसान हुआ शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से, धन के रूप में, तो उसकी उसकी क्षति आपको होती है, उसकी परेशानी आपको झेलनी पड़ती है। तो इसलिए सही समय का चुनाव करें और जो भी ग्रह दशा आपके खराब चल रहे हैं उनका उपाय, छोटा सा उपाय करके आप उसको सही कर लीजिए। उसके बाद आप एक सही समय का चयन करके आप प्लानिंग करें तो आपके लिए अच्छा रहता है। जानकारी का अर्थ है, जैसे स्त्री या पुरुष की लग्न कुंडली जैसे देखते हैं तो सबसे पहले जैसे आप प्लानिंग करना चाहते हैं, सोच रहे हैं कोई भी संतान आपके लिए, तो उसमें लग्न कुंडली का भाव, पंच भाव, उसके ग्रह, उसके स्वामी, ये देखा जाते हैं। विवाह जैसे आपका होता है, किसी भी सन में आपका विवाह हुआ किसी भी वर्ष में, उसके बाद आपकी योग दशा क्या चल रही है, यानी जैसे ये योग ग्रह की दशा होती है और ग्रह दशा अपनी आयु के अनुसार बदलती है, यानी दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष, ये हर वर्ष के अनुसार बदलती है, राशि बदलती है। तो यहाँ जैसे आप देख रहे हैं हमने सब कुछ लिखा हुआ है, तो ये ग्रह दशा के अनुसार आप उस समय में अगर प्लानिंग करते हैं तो उसका परिणाम सही निकलता है। और जैसे देखिए, इनके लग्न में केतु का भाव है, पहले भी हमने बताया है कि लग्न पंच भाव जो आपके संतान का घर होता है, क्रूर ग्रह या बुरे ग्रहों की दृष्टि या फिर स्वयं वो ग्रह यहाँ बैठे होते हैं तो उस स्त्री का बार बार गर्भपात हो जाता है, गर्भ नष्ट हो जाता है। इसका भी उपाय करना आवश्यक होता है और ये सभी चीज़ें हम आपको वॉइस मैसेज में बता देते हैं कि क्या उपाय इसके लिए करना चाहिए आपको और कौन से महीने आपके लिए योग बनते हैं, आपकी राशि के हिसाब से कौन से महीने आपको प्रयोग करने चाहिए। तो ये स्त्री के लग्न सारांश के हिसाब से ये सब चीज़ें देखी जाती हैं, इसका सही पता लगता है। और साथ में जैसे अगर गुरु की दशा देखी जाती है, जैसे आप गुरु देख रहे हैं तो गुरु इनके केंद्र में है, यानी गुरु इनके लिए शुभ है, साथ में मंगल की स्थिति है तो इनके लिए गुरु का भाव शुभ बनता है। इनके लिए केतु खराब है, केतु का उपाय इनके लिए आवश्यक होगा। और गुरु जैसे किसी बुरे ग्रह के साथ बैठे रहते हैं, जैसे गुरु यहाँ है, इनके साथ राहु हो या केतु साथ में बैठे हैं, गुरु नीच भाव में अगर है तो फिर गुरु का योग आपको प्राप्त नहीं होगा। गुरु आपके वंश को बनाते हैं, वंश की वृद्धि आपकी नहीं हो पाती है गुरु खराब हो तो। तो ये इस तरीके के लग्न का विचार किया जाता है। इसके बाद जैसे पुरुष के लग्न देखते हैं तो पुरुष के लग्न में योग देखा जाता है। जैसे यहाँ आप देख रहे हैं पंचभाव में दस नंबर की गिनती है और दस नंबर की गिनती हमने लिखा है कि लग्न पंचभाव स्वामी शनि है, यानी इसका स्वामी शनि बनता है। और शनि सिर्फ आपके लिए फीमेल योग को प्रदान करते हैं, गर्भ की क्षति भी करते हैं। लेकिन अगर यही शनि शुभ भाव में हो, यानी राशि उनकी अच्छी बन रही हो, तो आपको संतान सुख देते हैं और साथ में आपके आर्थिक परिस्थिति को भी सही करते हैं। इनके लिए शनि यहाँ भी सही नहीं है और यहाँ भी सही नहीं है, तो इनको भी चाहिए कि शनि का कुछ उपाय कर लिए, शनि को प्रसन्नता के लिए कुछ उपाय करें। और सबसे बड़ी चीज़ होती है कि जैसे योग तो किसी के लग्न से देखा जाता है, दोनों के देखने से ये होता है कि दोनों का गुरु किस प्रकार से है, दोनों का गुरु का भाव अच्छा अगर बन रहा है और दोनों के लग्न पंच भाव में अगर दोनों योग हैं तो आपको आ, मतलब आपके लिए सबसे अच्छा ये समय होता है। और साथ में जैसे एक योगनी दशा निकाली जाती है गुरु या फिर सूर्य की, तो उस योगनी की दशा के अनुसार आपके लिए जो महीने बनते हैं उचित, उसमें आपको प्लानिंग करनी चाहिए, तो वो आपके लिए अच्छा रहता है। तो कुल मिलाकर कहने का तात्पर्य ये होता है कि इस कुंडली के विचार से आपको एक सही जानकारी मिल जाती है कि आपके लिए कौन सा समय सही रहेगा।